हेलो class 9th, मेरा नाम तुषार, तुषार भारद्वाज और ये आपका अपना फेवरेट चैनल साइंस वर्ल्ड। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं equation of motion के बारे में। जैसे कि आप सब जानते ही हैं कि equation of motion टोटल तीन होती हैं। S is equal to U T plus half A T square, V square minus U square is equal to two A S और last v is equal to u plus A T. ये तीन इक्वेशन होती हैं मोशन की। अब इन तीनों ही इक्वेशन के लिए हमें derivation मालूम होना चाहिए। derivation का मतलब क्या है कि फॉर्मूले को prove करना है कुछ सिंपल से स्टेप्स का इस्तेमाल करते हुए, और आज की वीडियो में हम यही करने वाले हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पर जैसे कि यहाँ पर मैंने मेंशन किया हुआ है पार्ट फर्स्ट। आज की वीडियो में हम तीन जो derivation है उनमें से एक derivation को कंप्लीट करने वाले हैं बहुत ही सिंपल तरीके से। अच्छा, एक और चीज़ जो आपको मालूम होनी चाहिए कि ये जो तीन इक्वेशन होती है ना, इसको अलग-अलग तरीके से ड्राइव किया जाता है, derivation किया जाता है इन तीनों ही इक्वेशन का डिफरेंट डिफरेंट मेथड से। लेकिन जो class 9th में है वो है ग्राफिकल मेथड, इसको मैथमेटिकल मेथड भी बोल दिया जाता है। बाकी आप ग्राफिकल मेथड याद रखेंगे तो ग्राफिकल मेथड के जरिए हम इन तीनों ही इक्वेशन को ड्राइव करने वाले हैं, इन तीनों ही इक्वेशन को, इन तीनों ही फॉर्मूले को जो equation of motion के लिस्ट में उनको prove करने वाले हैं वन बाय वन। तो आज की वीडियो में हम सबसे पहले s is equal to U T plus half A T square इस फॉर्मूले को ड्राइव करेंगे कि कैसे हम इस फॉर्मूले को कैलकुलेट कर सकते हैं एक ग्राफ की मदद से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो का टॉपिक equation of motion का derivation. सबसे पहले देखिए हम एक ग्राफ ड्रॉ करेंगे। इसके लिए कोई खास ग्राफ पेपर की जरूरत नहीं है, आप सिंपल एक वर्टिकल लाइन डालेंगे, ये वाई एक्सिस और ये एक्स एक्सिस, ठीक है, दो एक्सिस का हम यहां पर इस्तेमाल कर रहे हैं। इस तरीके से आप एक स्लांटिंग लाइन बनाएंगे, जहां पर ये लाइन टर्मिनेट होगी उसको आप ऐसे वाई एक्सिस से जोड़ेंगे और इसी तरह से एक परपेंडिकुलर एक्स एक्सिस पर डालेंगे उसी पॉइंट से, ठीक है। यहां पर कुछ भी आप सिंबल यूज कर सकते हैं, जैसे मैंने यहां पर O A B C D E, ठीक है, कुछ भी आप पॉइंट्स डाल सकते हैं इस तरीके से, ठीक है। यहां पर एक एंगल दिखा देंगे थीटा। एक्चुअल में क्या है कि ए से सी ये जो डिस्टेंस है ना, ये जो स्लांटिंग पाथवे है, है क्या, ये तय की गई दूरी है। किसी ऑब्जेक्ट के द्वारा ए पॉइंट से सी पॉइंट तक पहुंचने में जो उसने डिस्टेंस कवर की है वो है ये। लेकिन आपको मालूम है, जैसे कि आप मैथ्स में यूज करते हैं, कि ए पॉइंट से सी पॉइंट तक जो डिस्टेंस कवर की गई है उसको ग्राउंड एक्सिस से, मतलब क्या बोलते हैं उसको, कवर्ड एरिया। तो कितना एरिया कवर्ड किया गया, आप यहाँ पर ऐसे शेडेड लाइंस, ऐसे लाइंस भी यहाँ पर दिखा सकते हैं। तो इतना एरिया उसने कवर किया किसी ऑब्जेक्ट ने जब वो मूव करता है ए पॉइंट से सी पॉइंट की तरफ। क्लियर?
ठीक है, अब हमें क्या करना है, ये जो डिस्टेंस कवर की गई है ए से सी तक, जिस दौरान उसने ये पूरा एरिया कवर भी किया है, तो उसी के लिए लाइन डालनी है, distance covered by an object on moving from A to C, A to C. जब कोई ऑब्जेक्ट मूव करता है ए से सी की तरफ, तो उसने जो डिस्टेंस कवर की है उसके लिए सिंबल क्या होता है डिस्टेंस के लिए, एस। ये मैंने यहां पर ब्रैकेट में डाल दिया है। ए से सी की तरफ, फ्रॉम ए टू सी, तो वो किसके इक्वल होगा, एरिया। क्या एरिया उसने कवर किया, ओ, यहां पर ऐसे लिख लेते हैं, area of O A C D E. आप कोई भी नाम डाल सकते हैं, कोई भी सिंबल यूज कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ग्राफ आपको इस तरीके से बनाना है। बाकी आप सिंबल्स कुछ भी यूज करें, आंसर फिर भी ठीक आएगा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब देखिए जो पूरी लाइन है ना, इसको हम शॉर्ट में लिख लेते हैं एस सिंबल से। अभी फिलहाल जो हम derivation कर रहे हैं वो फर्स्ट वाले पार्ट के लिए। एस, एस मतलब डिस्टेंस। ए से सी की तरफ जब डिस्टेंस कवर की जा रही है किसी ऑब्जेक्ट के चलने के दौरान, तो हम उसे क्या बोल रहे हैं कि भाई एस डिस्टेंस उसने कवर की, मतलब दूरी, एक सिंबल, क्योंकि derivation में देखिए वैल्यू तो होती नहीं है, सिंबल्स का यूज करना होता है। अब ये किसके इक्वल है, area of O A C D E, O A C D E, इस पूरे एरिया के इक्वल है। अब इसको कैसे फाइंड करेंगे, देखने में ये आपको ट्रेपीजियम भी लग रहा है मैथ्स के अकॉर्डिंग, लेकिन एक दूसरा भी तरीका है, ट्रायंगल प्लस रेक्टेंगल, उसका हम इस्तेमाल करने वाले हैं। तो हम कैसे लिखेंगे यहां पर, area of triangle plus area of rectangle, ये सिंबल्स बना दिए मैंने उसके लिए, है ना। एरिया ऑफ ट्रायंगल क्या होता है, half base into height plus length into breadth, लंबाई चौड़ाई। अब हम क्या करने वाले हैं, देखिए इस ग्राफ में कुछ चीजों को और ऐड करेंगे, ठीक है। आप शुरू में भी कर सकते हैं, या जैसे आपने यहां तक इतना, इतना जो ग्राफ बनाया उसके अकॉर्डिंग आपने यहां पर सब लिख लिया, उसके बाद भी कर सकते हैं। टी, टी क्या है यहां पर, टाइम का इंडिकेशन दे रहा है, ओ से लेकर ई तक। यू इनिशियल वेलोसिटी ओ से ए, V final velocity O से B तक, ठीक है। अब देखिए क्या करेंगे आप कि जो हमारा ग्राफ कंप्लीट हो चुका है इसमें से जो बेस है, जो ट्रायंगल है ना, इस ट्रायंगल का जो बेस है उसके लिए कोई अगर सिंबल्स है तो वो यूज करना है। कैसे? वन बाई टू बेस, ये ट्रायंगल ही है ना, इसमें बेस क्या है? ए डी, और ए डी किसके इक्वल है? ओ ई के। तो ओ ई की वैल्यू कितनी है यहाँ पर? वैल्यू तो नहीं है, मतलब सिंबल है, तो टी। तो हम बेस के प्लेस पर क्या लिखेंगे? टी। एच हाइट, ट्रायंगल की हाइट क्या है? सी डी। अब सी डी के लिए तो कोई सिंबल नहीं है, लेकिन आपको मालूम है मैथ्स के अकॉर्डिंग सी डी इक्वल किसके होगा? ए बी के। तो हम यहां पर लिख देंगे ए बी प्लस, अब देखिए जो रेक्टेंगल था ना, जिसके लिए हमने फार्मूला क्या लिखा था, लेंथ इनटू ब्रेड्थ, तो लंबाई क्या है यहां पर? ओ ई, और ब्रेड्थ क्या है? डी ई लिख दीजिए आप, या फिर ओ ए। अब नेक्स्ट वन बाई टू टी तो हम इस्तेमाल कर चुके हैं यहाँ पर, टी तो डायरेक्ट ही है। ए बी, क्या कुछ ए बी की वैल्यू मालूम है? देखिए ए बी के लिए तो हमें कोई सिंबल नहीं दिया हुआ है, लेकिन यहाँ पर अगर आप थोड़ा ध्यान से देखेंगे टोटल में से आप इसको घटा दीजिए, अगर आप ओ बी में से ओ ए को रिड्यूस करेंगे तो कितना आ जाएगा? ए बी आ जाएगा, और हमें ए बी चाहिए, ठीक है। तो डायरेक्ट नहीं करेंगे, स्टेप वाइज काम करते हैं। तो ए बी के प्लेस पर हम क्या लिख सकते हैं? O B minus O A plus O E के प्लेस पर क्या लिख सकते हैं हम? टी, ठीक है, और ओ ए के प्लेस पर यू। इतना ठीक है। अब देखिए आगे नेक्स्ट स्टेप में वन बाई टू टी, क्या हमें ओ बी के लिए कोई सिंबल दिया हुआ है? वी, बिल्कुल, तो यहां पर वी आ जाएगा, माइनस ओ ए के प्लेस पर आ जाएगा यू प्लस यू टी। आगे पीछे करके लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। आगे का काम इधर करते हैं। अब देखिए आगे तो सिंप्लीफाई नहीं हो रहा है, है ना, तो अब हम क्या करेंगे, यहां पर इक्वेशन नंबर फर्स्ट डालकर छोड़ देंगे, इसको बॉक्स में बंद कर देंगे ऐसे। हालांकि इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, वो तो सिंपल हाईलाइट करने के लिए है। तो अब ये जो इक्वेशन है फर्स्ट, ये और सिंप्लीफाई नहीं हो रही है, तो अब हमें क्या करना है, एक लाइन लिखनी होगी as we that v is equal to u plus a t। जैसे कि हम जानते हैं कि भाई v is equal to क्या होता है, u plus ए टी होता है। अगर हम इस फॉर्मूले को थोड़ा रीअरेंज कर दें, v के पास u ले जाते हैं तो क्या बन जाएगा, v minus u is equal to a t। तो कहीं पर अब अगर हमें v minus u दिखाई देता है तो हम उसके प्लेस पर क्या रख सकते हैं, ए टी। और देखिए यहाँ पर ऐसा ही हो रहा है। तो आप पहले इसको और करके लिखिएगा कि भाई v minus u is equal to a t, इस चीज़ को हमें यहाँ पर इस्तेमाल करना होगा, ठीक है।
Now put this value in first equation. तो v माइनस यू की वैल्यू क्या है, ए टी, उसको आप यहां पर रख देंगे तो s is equal to क्या बन जाएगा, one by two T A T plus U T. अगर आप इसको थोड़ा और सिंप्लीफाई करेंगे, आपको पता है t जो है मल्टीप्लाई में, तो मल्टीप्लाई में रूल क्या होता है, बेस सेम तो पावर ऐड हो जाती है, ठीक है। तो s is equal to half A T square plus U T. इसको आप रीअरेंज करके लिखेंगे, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ इसको, तो फार्मूला बन जाएगा आपका s is equal to में U T plus half A T square. तो ग्राफ का इस्तेमाल करते हुए हमने एक derivation कंप्लीट कर लिया है और इसी ग्राफ के जरिए आप तीनों derivation को कंप्लीट कर सकते हैं। बाकी आज की वीडियो में हमने फर्स्ट फॉर्मूले को ड्राइव कर लिया है। कैसे हम उसको ड्राइव कर सकते हैं उसके लिए आपको बहुत बेसिक सी चीज़ याद रखनी है। एक तो ये ग्राफ आपको ध्यान रखना होगा जिसमें कोई ऑब्जेक्ट ए से सी की तरफ चल रहा है, इस डिस्टेंस को कवर करने के दौरान उसने कुछ एरिया कवर किया, उसी चीज़ का हमने इस्तेमाल किया। स्टार्टिंग में एक लाइन लिखी कि भाई ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कवर कर रहा है वो किसके इक्वल है, area of O A C D E. फिर हमने इसका एरिया निकालने के लिए एक ट्रिक इस्तेमाल की, ट्रायंगल प्लस रेक्टेंगल। तो इस तरीके से आप बहुत आसानी से s is equal to U T plus half A T square, जो एक इक्वेशन है मोशन की, ठीक है, टोटल तीन होती है, तीन में से हमने एक इक्वेशन को ड्राइव कर लिया। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट derivation के साथ।